स्वागत है आपका Journey Xplorer channel में। आज हमारे दोस्त सब भी हैं और हमने प्लान किया कि कहीं कुछ अच्छा देखेंगे और आपको भी अच्छा दिखाने का प्रयास करेंगे। तो आप इस प्रकार देख सकते हैं, यहाँ पे हमारा टीम है।
हेलो फ्रेंड्स,
आज हम लोग मसानजोड़ का प्लान किए हैं। हमें ये लगा था, हम ये सुने थे कि यहाँ पे कुछ पहाड़ी तोता, रिंगनेक नहीं पहाड़ी तोता, तो उधर में मिल जाता है, जो कि अभी का जो सीजन है ना, कभी कभी पेड़ से गिर जाता है हवा के कारण, या फिर कभी डाल टूट जाता है। तो ऐसी स्थिति में वहाँ पे कुछ बच्चे पकड़ के रखते हैं और अगर किसी को जरूरत होता है तो कुछ छोटे मोटे दावों में भी वहाँ दे देते हैं। आज हम वो पर्पस के लिए जा रहे थे, तो इन लोगों से भी थोड़ा दोस्त लोग से भी बात करते हैं।
अभी जा रहे हैं हम लोग मसानजोड़ तोता देखने के लिए। वहाँ मस्ती करेंगे बहुत ज्यादा, और हो गया कम सम में मिलेगा तो लेके भी आ सकते हैं हम लोग। बस बाकी तो।
और ये भाई साहब जो है रहते कश्मीर में है, अभी 2-4 दिनों से घर आए हुए हैं, तो वही प्लान बना कि एक बार घूम के आ लेते हैं। अगर तोता भी पहाड़ी वाला मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है, लेके आएंगे। और हम दोनों जो है घरे में पड़े रहते हैं, ज्यादा कुछ है नहीं। तो चलिए आगे को आपको दिखाते हैं कि तोता मिल पाता है कि नहीं, और मसानजोड़ का अभी ये भरी गर्मी में क्या स्थिति है, सैलानी आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, वो सारा कुछ आपको कवर करके दिखाते हैं। तो वीडियो पे बने रहिए, नए हैं तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर दीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी जरूर दबा दीजिएगा। मसानजोड़ घुसने से पहले ये जो छोटा सा पहाड़ी मिलता है, जिसको कटिंग करके रास्ता बनाया गया है, ये बहुत ज्यादा खूबसूरत है, चार चांद लगा देती है। आप वहाँ पे आगे में एक बड़ा सा बैनर देख सकते हैं, welcome to Masanjor करके। तो मसानजोड़ का जो क्षेत्र है, जो एरिया है, वो हम लोग पहुंच चुके हैं। आप देख सकते हैं ये जो रास्ता है, आगे हम आपको दिखाते हैं रास्ता को, पहाड़ को काट कर रास्ता बनाया गया है। पहले जमाने में किस प्रकार का रहा होगा हमें नहीं पता, लेकिन ये जो बारिश के दिन कभी कभी भूस्खलन भी होता है, चट्टान सब टूट टूट के नीचे भी गिरता है और कुछ वार्निंग सब भी इधर में लिखा हुआ रहता है। ये कुछ इस प्रकार है। ये डैम देख सकते हैं, इस प्रकार है। पानी का जलस्तर थोड़ा कम हो चुका है, बारिश भी थोड़ा कम हुआ है ना, बस वही कारण है। बाकी बहुत अच्छा है, ठंडा है यहाँ पे। यहाँ के रहने वालों के लिए भी काफ़ी मतलब बेनिफिट है। मछली वगैरह वो सब काफ़ी सस्ते दामों में इधर मिल जाता है और बहुत कोई खुद से भी पकड़ लेता है, कोई जैसा भी है। तो दोस्तों फाइनली हम मसानजोड़ का गेट पर पहुंच चुके हैं। ये मसानजोड़ का गेट है कुछ इस प्रकार से, और एक छोटा सा रास्ता बना हुआ है जिसमें बाइक घुसाने का जगह है, लेकिन ये जो नए वालों के लिए थोड़ा सा मतलब यहाँ पे दिक्कत हो जाता है। जो ट्रेंड नहीं है। और आप देख सकते हैं पुल की लंबाई काफ़ी ज़्यादा है। सैलानी भी कुछ कुछ आए हुए हैं, बहुत ज़्यादा भीड़ आज नज़र नहीं आ रही है, थोड़ा बहुत है। एक है ये वाला गेट जो हमेशा खुला ही रहता है। आप देख सकते हैं इस तरीके से यहाँ पे पानी निकल रहा है, हम आपको जूम करके दिखाते हैं। और ये बारिश के समय में मोटा मोटी 5, 7 या फिर 10 फाटक भी खुले हुए रहते हैं। उस समय का नज़ारा और दृश्य देखने को बनता है। सैलानी जो है दूर दूर से खींचे चले आते हैं और काफ़ी संख्या में भीड़ होती है। अभी क्या है ना कि थोड़ा गर्मी के कारण और ये जलस्तर कम हो गया है, इस वजह से थोड़ा उतना भीड़ नज़र नहीं आ रहा। हालांकि शाम का जो समय होता है थोड़ा बहुत इससे ज़्यादा तो भीड़ देखने को मिल ही जाती है। तो चलिए फिर हम आपको आगे लिए चलते हैं। आगे का गेट फिर क्रॉस करना होगा, फिर और एक गांव है, बस्ती है, उस बस्ती पे पहुंचते हैं हम लोग। और हम बाइक पार कर चुके हैं, पुल के ऊपर से पार हो रहे हैं, आप देख सकते हैं, ऐसा है, झूठ नहीं बता रहे हैं। और ये जो साइड में है कुछ जो बिजली उत्पन्न होता है यहाँ से, पन बिजली, तो वो सब का कुछ सेटअप है। काफ़ी लंबा पुल है दोस्तों, अगर आप पैदल आते हैं तो आपको 15-20 मिनट का समय लग जाएगा इधर पार करने में। हम बाइक में जा रहे हैं तो आपको उतना एहसास नहीं होगा, लग रहा होगा कि बहुत थोड़ा सा है, नज़दीक है, लेकिन ऐसा नहीं है। कम से कम आधा किलोमीटर से ज़्यादा लंबा तो है ही, इतना पक्का है। और ये देखिए पानी भी काफ़ी ज़्यादा है और ये जो पानी है dumka तक मतलब डिगा हुआ है, dumka तक वहाँ तक भी मतलब ये पानी मिल जाता है आपको, जो लखीकुंडी एरिया है dumka का वहाँ पे। आगे फिर से गेट आ गया, हम एंड तक आ गए हैं। अब यहाँ फिर वही लफड़ा होगा, बाइक पार करने में काफ़ी मशक्क़त करना पड़ता है। छोटा सा छेद है, मतलब गैप बहुत ज़्यादा बड़ा है नहीं। तो भाई साहब का टेक्निक देखिए, यहाँ पे अगर आप निकालने जाते हैं ना, अगर सीधे तरीके से, तो निकलने से रहा, बिल्कुल नहीं निकलेगा। तो यहाँ से थोड़ा यह है कि हैंडल टेढ़ा करके कुछ इस प्रकार निकाला जाता है तो निकाल लेते हैं, लेकिन नए आदमी के लिए बहुत मुश्किल होता है ये चीज़। तो जब हम दूसरी साइड पहुंच चुके हैं, आप देख सकते हैं कि डैम का जो पानी निकलता है, फाटक वगैरह जब खुलता है तो इस पोर्शन में पानी निकलता है। और पानी भी अभी काफ़ी बंद है, एक ही वो फाटक खुला हुआ है जो कि सिंचाई के लिए जो यूज़ होता है, शायद वो होगा। हम थोड़ा नीचे की ओर जा रहे हैं, नीचे एक बस्ती है, तो कश्मीर वाले भैया से पूछते हैं कि मतलब इनको किस तरीके से महसूस हो रहा है यहाँ पे इस जगह में आके। अभी थोड़े दिन पहले, एक दो दिन पहले बर्फ से ढके हुए जगह में रहते थे, काफ़ी ठंडक थी, लेकिन अभी ठीक उसका उल्टा है। तो थोड़ा
मैं जब अभी आया इधर तो इतनी गर्मी है पूछो ही मत, हालत ख़राब हो गया है। और बाइक हम ही को थमा दिया है। गर्मी तो बहुत ज़्यादा है, गर्मी होने तो फिर भी मज़ा बहुत ज़्यादा आ रहा है। और स्लोली स्लोली गाड़ी अभी स्टीयरिंग कर रहे हैं। अभी बस्ती भी हम लोग पहुंच गए हैं, बस कुछ ही क्षणों में आप लोग को दिखाएंगे कि
लोग से पूछेंगे।
बच्चे लोग से पूछेंगे तोता का कहाँ मिलता है वगैरह।
तो दोस्तों देख सकते हैं हम गांव से फिर वापस जा रहे हैं। हमें तोता मिल नहीं पाया आज को। बाहर से लोग आते हैं टूरिस्ट वगैरह और यहाँ से खरीद के लेके जाते हैं, और बहुत सारे व्यापारी भी ऐसा होते हैं यहाँ से काफ़ी कम दाम में लेता है और ले जाके अपना मार्केट वगैरह में अच्छा मुनाफा के साथ बेच देता है। तो आज हमें खाली हाथ लौटना पड़ रहा है। तो जाने से पहले आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक मसानजोड़ में छोटा सा रेस्टोरेंट टाइप का है, काफ़ी अच्छा है। हमें भूख लगा था तो सोचे कहीं ना कहीं खाना पड़ेगा तो इधर ही खा लेते हैं। और ये मतलब रोड साइड का नज़ारा है, पीछे का नज़ारा आपको दिखाते हैं। इसका खासियत और खूबी कुछ ऐसा है, आप देख सकते हैं ये जो मसानजोड़ है, मसानजोड़ का पानी काफ़ी अच्छी तरीके से आपको नज़र आ रहा होगा, जो सफ़ेद सफ़ेद है थोड़ा सा, और मतलब बहुत मज़ेदार सीन यहाँ पे बनता है इस रेस्टोरेंट में। काफ़ी पक्षी वगैरह, तोता उस तरीके से आवाज़ भी आता है, ठंडा हवा भी है और साफ़ सफाई भी है रेस्टोरेंट का, बढ़िया है। आते हैं तो कभी कभार ज़रूर ट्राई करिएगा इधर का। तो हमारा खाना पीना हो गया, कुछ नाश्ता में वही पूड़ी कचौड़ी था। और आप देख सकते हैं ये रोड के सटे हुए जो पहाड़ है उसमें कुछ इस तरीके से रास्ता काट काट कर कुछ सीढ़ी टाइप का बनाया गया है। तो हम सोचे कि चलिए वहाँ चढ़ के देखते हैं ऊपर में, ऊपर का नज़ारा किस प्रकार है। एक दो बंदर हमें मिल गया था नीचे में, तो हम सोचे कि उसका कुछ वीडियोग्राफी करते हैं। तो उससे पहले वो भाग खड़ा हुआ, ऊपर चढ़ गया कहीं पे, तो उसी की तलाश में। और यहाँ होता क्या है कि जब भीड़ रहती है उस समय यहाँ पे कुछ पैसे भी वसूला जाता है, कुछ चार्ज लिया जाता है ऊपर चढ़ने के लिए। आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार है। ये चार्ज इसलिए होता है कि जंगल झाड़ी जब हो जाता है तो उसको साफ़ सफाई करने में जो मेहनत लगता है, तो एक मेहनत भी हो जाता है और लंबे समय तक का कुछ कुछ थोड़ा थोड़ा करके कमाई भी होते रहता है। ऊपर का जो व्यू है दोस्तों काफ़ी खूबसूरत है, अच्छा है, लेकिन रोड थोड़ा बहुत स्लिपरी है, छोटा छोटा पत्थर है और कंकड़ीला टाइप का है। और यहाँ से आपको दिखाते हैं, ये रहा मसानजोड़ का नज़ारा, काफ़ी अच्छा है, अद्भुत है, खूबसूरत है और चारों तरफ पहाड़ी पहाड़ है। आप देख सकते हैं कि कुछ इस प्रकार है। तो बंदर सब कुछ, ये जो झाड़ी है बांस सब का जो दिख रहा है, कहीं उधर भाग गया हम लोग को देखकर। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। आगे चल के देखते हैं कि तोता मिलता है कि नहीं, वो अगली वीडियो में आपको ज़रूर अपडेट देंगे। और अभी काफ़ी खूबसूरत है दोस्तों मसानजोड़ का ये डैम। तो चलिए ठीक है, तब तक के लिए धन्यवाद।